हाई दिस इस मनिशा सिंग स्वागत करती हूँ आप सबी का आपके अपने यूटूब चैनल पर यह पुरण्स आशा करती हूँ आप सबी बहुत अच्छे होंगे और आपकी परीक्षा की तैरे भी वेल इनफ बहुत अच्छे से चल रहे होगे तो हाजिर हूँ आप सभी के बीच एक और गवर्मेंट जॉब की अपडेट को लेके जो की डायरेक्ट निकल के आ रही है दिल्ली जल बोर्ड की तरब से जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट के लिए वेकेंसे 2024 के रिगार्डिंग यह आपका Department of Urban Development डिल्ली के अंतरगत आता है जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है आपको पता है कि बहुत अच्छी पोस्ट होती है ग्रूप C की पोस्ट होती है टोटल पोस्ट आपका 760 यानी 760 सीट रहने वाला है इसके लिए All India के Male Female दोनों Candidate अप्लाई करेंगे तो फ्रेंट्स आगे हम लोग इसके बारे में और भी डीटेल जान लेते हैं अप्लाई करते टाइम आपसे फी क्या लिया जाएगा जेनरल और OBC से 100 रूपीज आदर जो भी Candidate है जैसे कि EWS, SCST, Physically Handicap Person उनसे कोई फी नहीं लिया जाएगा उसके बाद आपका एज का लिमिट क्या रहेगा 18 वर्स से 25 वर्स एज लिमिट रहेगा इसमें relaxation मिलता है अपर एज के लिए OBC को 3 येर्स का और SCST को 5 येर्स का फ्रेंट्स आगे हम लोग और डीटेल्स इसके बारे में जानेंगे लेकिन आप इसका अगर official notification देखना चाते हो डाउनलोड करना चाते हो तो मैंने उसे upload कर दिया अपने टेलीग्राम चनल पर वहाँ पे जाए फॉलो कर लिजिए डाउनलोड करके थोरो ओट एक बार university से doesn't matter कि arts है science है या फिर commerce है तीनों stream के बच्चे यहां पर eligible होंगे कोई सा भी percentage है इंटर पास हो ना अब तो apply कर सकते हो selection की process आपका यहां पर four stage का होने वाला है at first stage you have to clear the online CBT मतलब कि जो computer based test होता है online उसको qualify करना है फिर आपका skill test होगा उसके बाद dv यानी document verification and then simple सब medical होता है फिर merit list में आपका नाम आएगा and joining letter आपको send कर दिया जाएगा तो चलिए अब हम लोग selection की process को detail में समझ लेते हैं friends जैसा कि आपको पता है कि पहले stage पर online exam होता है उसमें आपका 200 questions होते है 200 marks के लिए मतलब कि per question one mark मिलता है time रहता है two hours यानी दो घंटे का और negative marking one by four which means कि 0.25 की negative marking हो जाएगे अब subject wise देखा जाए तो general awareness से 40 questions हो जाएगा 40 number के लिए mathematics से 40 questions 40 marks के लिए reasoning से 40 questions 40 marks के लिए and इधर आपका language का Hindi और English दोनों से 40-40 questions हो जाएगा so this is overall exam pattern इसको qualify करेंगे तब आपका skill test होगा skill test my friends आपका typing का test होता है दो language होता है दोनों में से किसी एक में जिसमें आपको आता हो आप test दे सकते हो English का 35 word per minute होना चाहिए कम से कम और Hindi का 30 word per minute तो जब इसको qualify करेंगे तो simply आपका DV होगा उसके बाद medical होगा फिर joining later मिल जाएगा exam की center की बात करूँ न तो all over India के candidate को दिल्ली में जाके paper देना होगा यह आपका दिल्ली में job करने के लिए बहतरीन opportunity रहेगी तो त्यारी की speed को boost करेंगे चलिए मैं बता देती हूँ आपको क्यो speed boost करना है इस salary को पाने के लिए फेंड्स लेवल 2 का आपको salary मिलता है 19,900 से शुरुआत होती है बाद में आपका salary 63,200 मतलब कि 64,000 के करीब salary मिलती है इसके लिए आपको अभी से त्यारी को दुगनी speed से करनी है ताकि सारा कुछ cover हो सके अब मैं आपको बता दू कि apply का तिथी क्या रह इसका official notification कुछ समय पहले जारी किया गया था जिसके तहात ये आपको बोला गया था कि अप्रील के last तक ये वेकेंसी आजाएगी पर जैसा कि आपको पता है कि अभी लोग सभा का चुनाओ होने वाला है तो अभी exam conduct कराना possible नहीं हो पाएगा इतना सा form अगेर आप लाई करा तो after election आपका माई के last से लेके June तक आपका वेकेंसी आजाएगा पर आपको अभी ये बताने का बस motive ये होता है कि आप अपनी त्यारी अच्छे से करो आपको पता है कि 760 seat है जिसके लिए All India के candidate male female सब ही apply करेंगे तो आप अपनी त्यारी ऐसी रखो कि एक seat इस बार आपकी पकी हो जाए I hope कि इसके regarding आप सारा कुछ detail में समाजिये होंगे अब भी कहीं पर कोई doubt है confusion है comment करके पूछ सकते हो otherwise वीडियो अच्छी लगी हो useful लगी हो तो एक like करना है अपने friends के साथ भी share कर दीजेगा साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके notification bell all पर सेट करके जाएग करके जा है